ना आटा, ना बेसन, ना ही सूजी, ना ही मैदा। आज हम बनाएँगे बहुत ही मज़ेदार सी ये झटपट सी रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। आप इसे सुबह के नाश्ते में बना सकते हैं, चाहे तो शाम की छोटी मोटी भूख में भी बना करके इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए आइए आज की मज़ेदार रेसिपी को शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले एक कढ़ाई में हम दो टेबल स्पून के करीब चना दाल ले लेंगे और इसे हमें रोस्ट कर लेना है। तो चने दाल को हमें मीडियम फ्लेम पे कंटिन्यूसली चलाते हुए रोस्ट कर लेंगे। जैसे ही ये थोड़े से भुन जाएँगे, इसमें हम ऐड कर देंगे दो सूखी लाल मिर्च। तो तीखा आप अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे दो छोटी सी सूखी लाल मिर्च का इस्तेमाल कर रही हूँ और इसे भी हमें थोड़ा देर भून लेना है ताकि जो मिर्च है वो भी अच्छे से भुन जाए। तो लगभग दो से तीन मिनट लगेंगे इसे भुनने में। और यहाँ पे चने दाल को मैंने अच्छे से कपड़े से पोंछ लिया था। और इसके बाद यहाँ पे गैस को ऑफ़ कर देंगे और गैस ऑफ़ करने के बाद हम यहाँ पे ऐड कर देंगे तीन से चार कली लहसुन की और इसी की गर्माहट में ये बढ़िया से सिक जाएँगे। और इसी के साथ आधा इंच अदरक का टुकड़ा मैंने इसमें इस्तेमाल किया है और इसे भी हम इसी की गर्माहट में बढ़िया से भून लेंगे। तो ये बढ़िया से भुन गए हैं, इसे रखते हैं अब ठंडा होने के लिए। और ये देखिए दो मिनट में ही ये बढ़िया से ठंडे हो गए हैं। अब इसे हम ट्रांसफ़र कर देंगे एक मिक्सर जार में और इसे और भी बढ़िया सा टेस्ट देने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच ज़ीरा, पाँच यहाँ पे मैंने साबुत काली मिर्च का इस्तेमाल किया है। आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इससे टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे और थोड़ा सा पानी डाल करके इसे हम बढ़िया से पीस लेंगे। तो आप यहाँ पे साबुत काली मिर्च की जगह पे काली मिर्च का पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पे इसे हम बढ़िया सा तड़का देंगे। तड़के पैन में आधा चम्मच तेल गरम किया है मैंने। ज़ीरा, सरसों, लाल मिर्च और करी पत्ता का ये बढ़िया सा तड़का इसमें लगा देंगे और ये मज़ेदार सी इंस्टेंट सी चटनी बन करके तैयार है। यकीन मानिए ये चटनी इस रेसिपी के साथ परफेक्ट तो जाती ही जाती है। इसके अलावा आप इस चटनी को पूड़ी पराठे के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए इसे रखते हैं अब साइड में। अब यहाँ पे मैंने आधा कप चावल लिया था, जिसे मैंने आधे घंटे पहले फुला दिया था और यहाँ पे आधा ही कप मैंने मूंग की दाल ली है। इसे भी बढ़िया से मैंने आधा से पौन घंटा पहले फुला दिया था। ये देखिए, ये बढ़िया से फूल गए हैं, इन्हें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है फूलने में। अब इसका पानी सारा हम निकाल लेंगे और इसे हम ट्रांसफ़र कर देंगे मिक्सर जार में। तो आप इस रेसिपी को अगर सुबह बना रहे हैं तो आप ये दाल और चावल को रात को भी भिगो करके रख सकते हैं। इससे आपका काम आसान हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे तीखेपन के लिए मैंने तीन हरी मिर्ची ऐड की है। थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा ऐड करेंगे लगभग एक इंच के करीब और लगभग आधा चम्मच के करीब पानी ऐड करेंगे छोटे चम्मच से और इसे हम पीस लेंगे। तो बहुत ज़्यादा इसका बैटर हमें पतला नहीं रखना है। आप देख सकते हैं मैंने इसका स्मूथ बैटर तैयार कर लिया है। अब इसके बाद थोड़ा सा यहाँ पे रंगत के लिए मैं ऐड करूँगी चिली फ्लेक्स। यहाँ पे पूरी तरीके से ऑप्शनल है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे, दो चम्मच गाजर बारीक काट करके ऐड कर देंगे। साथ ही एक प्याज है जिसे मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है।
धनिया पत्ती ऐड करेंगे, साथ ही बारीक काट करके आधा टमाटर मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। तो आप यहाँ पे सब्जियाँ आप अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं, चाहे तो इसे पूरी तरीके से स्किप कर सकते हैं, केवल प्याज से भी बनाया जा सकता है। अब यहाँ पे इसे अच्छे से मिलाने के बाद एक नींबू का रस ऐड कर देंगे। नींबू का रस ऐड करने से हमारा जो नाश्ता है वो बहुत ही ज़्यादा फ्लफ़ी बन करके तैयार होगा। तो इसे भी हम अच्छे से मिला लेंगे। आप देख सकते हैं बढ़िया से ये मिल गया है। अब इसके बाद इसे हम बढ़िया सा फ्लफ़ी बनाने के लिए आधा इनो का पाउच ऐड कर देंगे। ये देखिए मैंने आधा ही इसमें ऐड किया है, पूरा नहीं ऐड किया है, तो बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करना है। आधा ऐड करने के बाद इसे हम कंटिन्यूसली इसलिए इस तरीके से चला लेंगे ताकि ये बढ़िया से फर्मेंट हो जाए। अब यहाँ पे मैंने अप्पे पैन ले लिया है, इसमें थोड़ा सा ऑयल से इसे बढ़िया से ग्रीस कर लिया है। इसके बाद यहाँ पे थोड़े से सरसों के दाने ऐड कर देंगे ताकि ये इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़िया हो जाए। तो अच्छा, अगर आप चाहें तो ये प्रोसेस को स्किप भी कर सकते हैं, चाहे तो आप डायरेक्टली बैटर में तड़का लगा सकते हैं ज़ीरा, सरसों और करी पत्ता का, वो भी बहुत ही मज़ेदार टेस्ट देगा। तो यहाँ पे थोड़े से मैंने सफ़ेद तिल भी ऐड कर दिए हैं। अब जो बैटर है उसे हम इस तरीके से एक एक चम्मच भरते हुए इस तरीके से पूरे खांचों में हमें भर लेना है इस तरीके से। तो ये बहुत ही आराम से और बहुत ही झटपट बन करके तैयार हो जाता है। बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत ही नहीं है इसमें, बस बैटर को घोलना है हमें और इस तरीके से सेक लेना है। तो लगभग दो मिनट लगेंगे हमें एक तरफ सेकने में। तो ये बढ़िया से लो फ्लेम पे दो मिनट में बढ़िया से सिक जाते हैं। तो यदि अगर आप इस रेसिपी को सुबह बना रहे हैं, अगर आपके पास सुबह बिल्कुल भी टाइम नहीं होता है, तो आप इस बैटर को रात को बना करके फ्रिज में रख लीजिए और सुबह बस इनो ऐड करके आपको इस रेसिपी को बना लेना है। बहुत ही झटपट, बहुत ही आसान तरीके से आपका काम आसान हो जाएगा और आपको मेहनत भी नहीं लगेगा, बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। इस रेसिपी को आप बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं, चाहे तो सुबह के नाश्ते में भी इसे गर्मा-गर्म परोस सकते हैं। तो इसी तरीके से आप भी बना करके एंजॉय करिए, एक बार ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करिएगा, यकीन मानिए आपको ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो इसी तरीके से उलटते पलटते हुए हमें चारों तरफ से बढ़िया से सेक लेना है। बीच में आँच ज़्यादा लगता है, इस वजह से हम बीच वाले को पहले निकालेंगे और साइड वाले को बीच में कर देंगे ताकि ये इवनली सब तरफ से पक जाए। तो ये लीजिए, यहाँ पे मैंने सारे बना करके तैयार कर लिए हैं। आप देख सकते हैं इनका कलर कितना बढ़िया आया है, देखने में कितना टेम्पटिंग, कितना मज़ेदार लग रहा है। तो इसी तरीके से आप भी एक बार ज़रूर इसे ट्राई करिएगा। मैं आपको इसे तोड़ करके भी दिखाती हूँ, एकदम फ्लफ़ी, एकदम जालीदार ये बन करके तैयार हुआ है। और यकीन मानिए ये बिल्कुल आप अगर इसे खाएंगे ना तो आपको एकदम ऑमलेट वाला टेस्ट आने वाला है, एकदम मज़ेदार लगता है ये खाने में। तो एक बार इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिएगा। और इसी तरीके की मज़ेदार रेसिपी के लिए अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलती हूँ कल सुबह नौ बजे ठीक इसी तरीके की एक और मज़ेदार और सिंपल रेसिपी के साथ। Till then take care and bye.